जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर कान्ड का जी हां यह सुन्दर कान्ड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेका नेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभुश्री राम जी की क्रिपाएं प्राप्त होती तो आईए पवित्र पावन सुंदर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुंदर रामायन में सबसे सुंदर भगतों सुंदर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर रामायन में सबसे सुंदर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगद जामवंत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे हैं जामवंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डालकर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्शा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओंने आहार का वरधान दिया हुआ है देवताओं के वर्दान का मान रखते हुई श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुँचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकीनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लगुरूप बनाकर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बतलाई हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चोंधाई है सीया मा का पता न पाए सीया मा का पता न पाए पहरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोक पाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुंत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मासीता से वादसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मासीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भेंग कर युद्ध हो जाता है जिसमें रावण का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावण का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकड़ कर अपने पिता रावण के पास ले जाता है सीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावण प्रोध में आजाते हैं केल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँछ में आगती लगवाए हनुमत ने भी राम बोलके सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दल, कुझतो सुन्दर काण। शीहन मत के लीला आव का, करता ये कुणगाण। रामायन में सबसे सुन्दल श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूथ उनकी चूडामनी लेकर जै श्री राम का उध्धोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को पृदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं, अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुची है तीन दिनों तक करी तफस्या, फिर भी सागर ना माना शिरी रामने अगनिवान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने, और ये उपाय थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर, परसे तू को बंधवाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में, जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीला आउटा, करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर शीहन मत की लीलाओं का परता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुँची रामन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंगोर भयंकर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विवीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुशेण को लियाए वैद्य जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवन वेख से उड़कर हिमालय परवत स्रंखला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे बगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीला ओटा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर जुमतों सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीला ओटा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीज घंगोर युद्ध हुआ भकतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्ष्मन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुष्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीबावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम कि क्रोध्वे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दख उन्दों सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दख रामायन में सबसे सुन्दख